दर्शकों नमस्कार। हमारी लोकतांत्रिक संसदीय प्रणाली यूनिक है। यहाँ बोलने का अधिकार अर्थात फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और यही कारण है कि जनता संवैधानिक रूप से स्वतंत्र है शासन प्रशासन के बारे उनकी प्रशंसा करने या निंदा करने, कमी निकालने के लिए। आज हम बात कर रहे हैं गठबंधन सरकार की। जी हाँ, जो राजनीतिक व सामाजिक तौर पर एक वर्ग को स्वीकार्य होती है तथा दूसरे वर्ग को अस्वीकार। कारण कोई भी हो, हम आपको गठबंधन सरकारों की वैधानिक आवश्यकता के बारे यहाँ बताने जा रहे हैं। इससे पहले हम आगे बढ़ें, आपसे विनती है कि आप इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, लाइक व शेयर भी करें व विशेष जानकारी देखते रहें। सीएम श्री मनोहर लाल खट्टर डगर डगर गांव-गांव के लिए जनता की कठिनाई सुनने के लिए निकल पड़े हैं। जेजेपी के दिग्विजय सिंह चौटाला ने युवाओं व महिलाओं को अधिक से अधिक विधानसभा के टिकट देने का वादा कर दिया है। इंडियन नेशनल कांग्रेस विपक्ष आपके समक्ष के लिए निकल पड़ी है, जबकि इंडियन नेशनल लोकदल पद यात्रा पर निकली हुई है और मौसम तेजी से प्रदेश का बदलाव पर है। साथियों, भारत 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ और गठबंधन की सरकारों की आवश्यकता आज़ादी के बाद व आज़ादी से पहले भी होती रही हैं, क्योंकि इसकी आवश्यकता होती है वह क्या इसके वैधानिक पहलू हैं, यह हम समझाना लोकहित में आवश्यक है। इसके बारे बताएं उससे पहले यह जान लेना चाहिए कि सेकंड सितंबर 1946 को पंडित नेहरू के नेतृत्व में प्रथम इंडियन एंटरिम गवर्नमेंट बनी थी, जिसके हिस्से थी इंडियन नेशनल कांग्रेस व मुस्लिम लीग, अर्थात एक से अधिक दल की सरकार। 1946 से भी ऐसी परिस्थितियां होती रही हैं। 1937 के प्रोविंशियल इलेक्शंस में यूनाइटेड पार्टी की मेजॉरिटी पंजाब व अन्य इंडियन नेशनल कांग्रेस मेजॉरिटी में आई, परंतु बॉम्बे, आसाम व नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंसेस में किसी की मेजॉरिटी नहीं आई और इंडियन नेशनल कांग्रेस यहाँ लार्जेस्ट पार्टी थी तथा सरकारें बनी, जिसका टेन्योर तब दो वर्ष का होता था और गठबंधन की सरकारें थी। मेजॉरिटी गवर्नमेंट का provision government of India act 1935 के सेक्शन 66 से भी जाना जा सकता है। यह सब कुछ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के अंतर्गत होता रहा है। अब जबकि भारत का संविधान बन चुका है और 26 नवंबर 1949 को बना संविधान 26 जनवरी 1950 से लागू हो चुका है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ़ इंडिया के आर्टिकल्स 74 एंड 75 के अनुसार काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर्स जिसको पीएम हेड करेंगे, उसका प्रोविज़न दिया गया है। काउंसिल ऑफ़ मिनिस्टर्स आर्टिकल 75 की धारा तीन के अंतर्गत कलेक्टिवली लोकसभा के प्रति रेस्पॉन्सिबल भी है। अब क्योंकि आर्टिकल 100 के अंतर्गत विधानमंडल के सदन कोई भी डिसीज़न सदस्यों की मेजोरिटी ऑफ़ वोट से ही लेते हैं, इसलिए यह इस कारण भी आवश्यक है कि कोई भी सरकार केंद्र या प्रदेश में बहुमत की सरकार हो। इसी तरह के प्रोविजंस संविधान में प्रदेश सरकारों विधायिका के बारे में आर्टिकल्स 163, 164 एंड 189 में दिए गए हैं। तो सरकार बहुमत की ही होगी, चाहे वह एक दल की हो या कई दलों के चुनावपूर्ण समझौते वाले दलों की हो, और यदि इन स्थितियों में संभव नहीं है तो चुनाव के बाद दलों के गठबंधन वाली बहुमत की सरकार हो। अतः गठबंधन की सरकार वैधानिक रूप से मान्य है तथा गठबंधन सरकार की इंपॉर्टेंट जस्टिफिकेशन भी हैं। वह यह कि डॉक्टर अंबेडकर ने थर्ड जून 1949 को कहा था कि पार्लियामेंट्री इंस्टीट्यूशंस सिटीजन्स के बेनिफिट के लिए ऑपरेट करते हैं, इसलिए यदि हंग लोकसभा विधानसभा होने पर गठबंधन सरकार भी नहीं बन पाई तो ये सदन डिसॉल्व कर दिए जाएँगे और सिटीजन्स बेनिफिट से वंचित हो जाएँगे तथा उन पर व देश पर दोबारा चुनावों का भारी आर्थिक बोझ पड़ जाएगा, जिसके बारे में डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान सभा में 15 जून 1949 को यह भी कहा कि चुनाव आखिर एक साधारण मामला नहीं है, इस पर भारी धन खर्च होता है और मुझे लगता है कि सरकार व लोगों पर दोनों को थोड़े समय के लिए लगातार चुनावों पर भारी खर्च करना अनुचित होगा। यह कहना था डॉक्टर अंबेडकर का। ऐसे वैधानिक प्रावधानों व आवश्यकताओं के आधार पर एक गठबंधन सरकार का गठन करना लोकहित व जनता के हित में ही है, जिसे समझना, उसे स्वीकार करना, उसे बेनिफिट्स उठाने, अतिरिक्त धन के भार से बचना जैसे ठोस इसके आधार व फायदे हैं। यही कारण है कि आज़ादी के बाद से अब तक केंद्र व प्रदेशों में बहुमत की ही सरकारें रही हैं, चाहे वह बहुमत एक दल का या कई दलों से मिलकर बनाई गई सरकारों का हो, जो समझौते से पहले दलों का हो या चुनाव के बाद हुए समझौते के दलों का हो।
केंद्र में सिक्स्थ लोकसभा के बाद से ही 1977-79 में जनता पार्टी की श्री मोरारजी देसाई व चौधरी चरण सिंह जी की ऐसी सरकारें थी। 1989-91 में वीपी सिंह व चंद्रशेखर जी की थी। 1991-96 में नरसिम्हा राव जी की थी। 1996-97 में अटल बिहारी वाजपेयी जी, एच डी देवगौड़ा जी व आई के गुजराल जी की थी। 1998-99 में श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की थी, जबकि थर्टींथ लोकसभा में 1999-2004 में श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की एनडीए की गवर्नमेंट थी। फोर्टीन्थ लोकसभा 2004 से 2009 व 2009 टू 2004 श्री मनमोहन सिंह जी की गवर्नमेंट भी यूपीए की गवर्नमेंट गठबंधन की सरकार की रही है और आज भी हैं, चाहे एक दल का बहुमत भी प्राप्त है। प्रदेशों में भी गठबंधन की सरकारें रही हैं और आज भी हैं। जैसे कि हरियाणा की हिस्ट्री ही देखी जाए तो सेकंड विधानसभा से ही 67-68 में राव वीरेंद्र सिंह की, फिफ्थ विधानसभा में 77-82 में चौधरी भजनलाल की, सेवंथ विधानसभा में 87-91 में जनता दल डिवाइड होने पर गठबंधन जैसा सरकार थी। 96 99 में नाइन्थ विधानसभा में चौधरी बंसीलाल की, फिर चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी की थी। टेंथ विधानसभा में 2000 से 2004 तक चौधरी ओम प्रकाश चौटाला जी जो मेजोरिटी में थे, परंतु बीजेपी की सपोर्ट भी थी। ट्वेल्थ विधानसभा 2009-14 में चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी की गठबंधन सरकार थी और अब फोर्टीन्थ विधानसभा में 2019 के बाद श्री मनोहर लाल जी की जेजेपी के साथ गठबंधन की सरकार है। दर्शकों, यह बताना भी आवश्यक है कि आज़ादी के बाद हुए गठबंधन सरकारों में ऐसे दल भी शामिल रहे हैं जो चुनावों में एक दूसरे के विरोध में थे, परंतु वैधानिक व लोकतांत्रिक आवश्यकता है कि सदन अपनी बहुमत का मंत्रिपरिषद बनाए और जनता की उसका धन का खर्च व उसके भार से बचाकर जनता की सेवा करें, उनकी कठिनाइयों को दूर करें व उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करें। चाहे सरकार एक दल के बहुमत की हो या कई दलों के गठबंधन वाली बहुमत की सरकार हो।
यहाँ यह बताना भी आवश्यक है कि सरकार बनाने, सीएम अपॉइंट करने के बारे में राज्यपालों जी की राष्ट्रपति जी द्वारा गठित 1970 में एक कमेटी का डिसीजन, गवर्नर्स कॉन्फ्रेंस के इस डिसीजन का इम्प्रूव्ड गाइडलाइंस सरकारिया कमीशन का डिसीजन व सरकारिया कमीशन की गाइडलाइंस का भी इम्प्रूव्ड गाइडलाइंस जो एक्सेप्टेबल हैं, पुंछी कमीशन की गाइडलाइंस हैं, जिनको कंसल्ट करके हंग पार्लियामेंट या हंग असेंबली के होने पर राष्ट्रपति जी या राज्यपाल महोदय पुंछी कमीशन की गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हैं और गठबंधन की सरकार का गठन करते हैं। यही मजबूत डेमोक्रेसी व हेल्दी पार्लियामेंट्री सिस्टम की स्कीम की आवश्यकता है। धन्यवाद। जय हिंद।